हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel cdp queen Himanshi ma'am पर। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे EVS यानी ENVIRONMENTAL STUDIES के बारे में, जिसमें हम लोग EVS के NCERT बेस्ड क्वेश्चंस कर रहे थे, जिसमें हमारे क्लास थर्ड और फोर्थ के सारे क्वेश्चंस हो गए थे और क्लास फिफ्थ के एक से लेकर नब्बे तक क्वेश्चंस कर लिए थे। आज की क्लास में उसके आगे के क्वेश्चंस के बारे में बात करेंगे। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 91, सर्वाधिक शोर व धुआं कहाँ पर होता है? चलिए बताइए सर्वाधिक शोर व धुआं कहाँ पर होता है? पहला ऑप्शन है कारखाने के पास में, दूसरा ऑप्शन है राजमार्ग के पास में, तीसरा ऑप्शन है सड़क पर और चौथा ऑप्शन है भट्ठे के पास में। यहाँ पे भट्ठा लिखा हुआ है। चलिए बताइए सर्वाधिक शोर व धुआं कहाँ पर होता है? क्वेश्चन नंबर 91 का आंसर दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर 91 का आंसर नंबर 2 जिसने भी लगा होगा बिल्कुल सही, राजमार्ग के पास में सर्वाधिक शोर व धुआं देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 92, भारत में ठंडे रेगिस्तान मानसून से प्रभावित क्यों नहीं होते हैं? चलिए बताइए जो मानसून का ठंडा रेगिस्तान जिसको बोलते हैं वह मानसून से प्रभावित क्यों नहीं होता है? चलिए क्वेश्चन नंबर 92 को पढ़िए और इसका आंसर दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर 92 का ऑप्शन नंबर 2 जिसने भी लगा होगा बिल्कुल सही, ठंडे रेगिस्तान हिमालय की वृक्ष छाया में होते हैं। क्या होता है, जो ठंडा रेगिस्तान है वह हिमालय की वृक्ष छाया में पड़ जाता है, इसीलिए वहाँ पे वह मानसून से प्रभावित नहीं होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 93, उसे चुनिए जो अन्य से भिन्न है। कौन कौन से ऑप्शन है? ऑप्शन नंबर 1 है पेट्रोलियम, ऑप्शन नंबर 2 है पैराफिन मोम, ऑप्शन नंबर 3 है ग्रीस और ऑप्शन नंबर 4 है कोयला। चलिए बताइए इनमें से सबसे भिन्न कौन है? तो क्वेश्चन नंबर 93 का ऑप्शन नंबर 4 बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि बारिश बाकी सारे जो हैं वह पेट्रोलियम से रिलेटेड हैं, लेकिन कोयला इससे रिलेटेड नहीं है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 94, हमारे देश में निम्नलिखित स्थानों में से कौन सा ठंडा रेगिस्तान है? चलिए बताइए हमारे देश में निम्नलिखित में से किस स्थान को ठंडा रेगिस्तान कहा जाता है? ऑप्शन नंबर 1 है दार्जिलिंग, ऑप्शन नंबर 2 है जैसलमेर, ऑप्शन नंबर 3 है लद्दाख और ऑप्शन नंबर 4 है मेघालय। चलिए क्वेश्चन नंबर 94 का आंसर दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर 94 का ऑप्शन नंबर 3 जिसने भी लगाएगा बिल्कुल सही, लद्दाख को ठंडा रेगिस्तान बोला जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 95, एक पश्मीना शॉल लगभग डेढ़ साधारण स्वेटरों के बराबर गर्म होती है तथा एक साधारण पश्मीना शॉल को बुनने हेतु डेढ़ घंटे का समय लगता है। चलिए बताइए जो पश्मीना शॉल होती है वह कितने स्वेटरों के बराबर गर्म होती है तथा एक साधारण पश्मीना शॉल को बुनने में कितना समय लगता है? आपके सामने चार विकल्प दिए गए हैं, चलिए इसको पढ़िए और इसका आंसर दीजिए।
क्वेश्चन नंबर 95 को पढ़िए और इसका आंसर दीजिए। क्या हो जाएगा? एक पश्मीना शॉल छः स्वेटरों के बराबर गर्म होती है तथा उसको बुनने में लगभग 250 घंटे लग जाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 95 का ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 96, निम्नलिखित में से लेह और लद्दाख के मकानों की विशेषताएं चुनिए। ऑप्शन नंबर एक है पेड़ के तनों से बनी लकड़ियों की ढालू छतें। ऑप्शन नंबर दो है निचली मंजिल में कोई खिड़की नहीं। ऑप्शन नंबर थ्री है पत्थर, मिट्टी और चूने से बनी मोटी दीवारें। और ऑप्शन नंबर फोर है लकड़ी के फर्श। चलिए बताइए ये जो ऑप्शन लिखे हुए हैं इनमें से कौन-कौन से ऑप्शन सही हो जाएंगे लद्दाख के मकानों के बारे में। तो क्वेश्चन नंबर 96 का ऑप्शन नंबर वन जो है यह केवल गलत है क्योंकि इनकी ड-, इनकी छतें जो होती हैं ढालू नहीं समतल होती हैं। बाकी तीनों जो ऑप्शन हैं ये सही हो जाएंगे, यानी बी सी डी जिसमें होगा हो जाएगा बिल्कुल सही। यानी क्वेश्चन नंबर 96 का ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 97, चांगपा जनजाति पाई जाती है। चलिए बताइए जो चांगपा जनजाति है यह कहाँ पे पाई जाती है। ऑप्शन नंबर एक है लद्दाख, ऑप्शन नंबर टू है मणिपुर, ऑप्शन नंबर थ्री है असम और ऑप्शन नंबर फोर है सिक्किम। चलिए क्वेश्चन नंबर 97 का आंसर दीजिए। चांगपा जनजाति पाई जाती है, तो सभी को बताना चाहिए जो चांगपा जनजाति है यह लद्दाख में पाई जाती है। तो क्वेश्चन नंबर 97 का ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल सही हो रहेगा। नेक्स्ट है भारत में सड़क निर्माण करने हेतु कोयले के किस प्रमुख रूप को प्रयोग में लिया जाता है। ऑप्शन नंबर एक है डायनामाइट, ऑप्शन नंबर टू है डामर, ऑप्शन नंबर थ्री है बिटुमिनस और ऑप्शन नंबर फोर है एंथ्रासाइट। चलिए क्वेश्चन नंबर 98 का आंसर दीजिए। भारत में सड़क निर्माण करने हेतु कोयले के किस प्रमुख रूप का प्रयोग में लिया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर 98 का ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही हो जाएगा। सभी को पता होना चाहिए डामर को सड़क निर्माण में प्रयोग हेतु लिया जाता है। नेक्स्ट है भूकंप किस उपकरण द्वारा मापा जाता है। ऑप्शन नंबर एक है बैरोमीटर, ऑप्शन नंबर टू है रिएक्टर पैमाने पर, ऑप्शन नंबर थ्री है सिस्मोग्राफ द्वारा, ऑप्शन नंबर फोर है ऑडोमीटर द्वारा। चलिए बताइए भूकंप किस उपकरण द्वारा मापा जाता है। तो सभी को बताना चाहिए जो भूकंप होता है उसे सिस्मोग्राफ द्वारा मापा जाता है और भूकंप की तीव्रता मापने के लिए रिएक्टर पैमाने का उपयोग करते हैं। यानी क्वेश्चन नंबर 99 का ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है हम सभी को हर तरह का काम करना सीखना चाहिए, यह वाक्य किस महापुरुष का था। चलिए बताइए यह वाक्य जो है यह किस महापुरुष द्वारा कहा गया था कि हम सभी को हर तरह का काम सीखना चाहिए। ऑप्शन नंबर एक है सरदार पटेल, ऑप्शन नंबर टू है महात्मा गांधी, ऑप्शन नंबर थ्री है पंडित नेहरू और ऑप्शन नंबर फोर है चित्तरंजन दास। चलिए क्वेश्चन नंबर हंड्रेड का आंसर दीजिए।
क्या हो जाएगा? तो क्वेश्चन नंबर हंड्रेड का ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही हो जाएगा। महात्मा गांधी द्वारा यह कहा गया था कि हम सभी को हर तरह का काम सीखना चाहिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड वन, कक्षा पाँच की पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तकों का एक पाठ उसी से ठंडा उसी से गर्म डॉक्टर जाकिर हुसैन द्वारा लिखी गई एक कहानी है। उन्होंने बच्चों के लिए ऐसी कई कहानियाँ लिखी हैं। उनकी मृत्यु के समय वे थे। बताइए, जो डॉक्टर जाकिर हुसैन जी थे यह अपनी मृत्यु के समय क्या थे? क्या वो भारत के प्रधानमंत्री थे, भारत के मुख्य न्यायाधीश थे, भारत के उपराष्ट्रपति थे या फिर भारत के राष्ट्रपति थे? चलिए क्वेश्चन नंबर 101 का आंसर दीजिए। क्या हो जाएगा बताइए? क्वेश्चन नंबर 101 का आंसर क्या हो जाएगा? उस समय वो अपनी मृत्यु के समय वो भारत के राष्ट्रपति थे, यानी क्वेश्चन नंबर 101 का ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नूर खान मुंबई के किस खेल के कोच थे? चलिए बताइए, जो नूर खान थे वह मुंबई के किस खेल के कोच थे? ऑप्शन नंबर एक है क्रिकेट, ऑप्शन नंबर टू है table tennis, option number three है बास्केटबॉल, ऑप्शन नंबर फोर है कबड्डी। चलिए क्वेश्चन नंबर 102 का आंसर दीजिए। नूर खान मुंबई के किस खेल के कोच हैं? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो क्वेश्चन नंबर 102 का आंसर नंबर थ्री बिल्कुल सही हो जाएगा, वो बास्केटबॉल के कोच थे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 103, निम्नलिखित में से किन की अगुवाई में हमारे देश का संविधान तैयार किया गया था? चलिए बताइए, निम्नलिखित में से किन की अगुवाई में हमारे देश का संविधान तैयार किया गया था? ऑप्शन नंबर एक है Baba Saheb Bhimrao Ambedkar, option number two है महात्मा गांधी, ऑप्शन नंबर थ्री है जवाहरलाल नेहरू और ऑप्शन नंबर फोर है सुभाष चंद्र बोस। चलिए क्वेश्चन नंबर 103 का आंसर दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर 103 का ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल सही हो जाएगा, बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 104, गांव के कुछ लोगों ने भूकंप से बचने के लिए चिकनी मिट्टी में गोबर मिलाकर बड़े-बड़े उपले बनाए और उन्हें एक दूसरे के ऊपर रखकर दीवारें खड़ी की, फिर चूने से दीवारों की पुताई की और घास फूस से छत बनाई, आईने के टुकड़े से घर को सजाया, गांव फिर से खड़ा हो गया। निम्नलिखित में से सही विकल्प को चुनिए। या जो ऊपर कथन कहा गया है या किस राज्य के बारे में कहा गया है, किस स्टेट के बारे में कहा गया है, यह आप लोगों को बताना है। लिखा हुआ है, गांव के कुछ लोगों ने भूकंप से बचने के लिए मिट्टी के, मिट्टी में गोबर मिलाकर उसके उपले बनाए और एक के ऊपर एक रखकर दीवारें खड़ी की, फिर उसे चूने से उसकी पुताई कर दी और घास फूस से छत बनाई। ऐसा उन लोगों ने भूकंप से बचने के लिए किया। तो बताइए यह किस राज्य से संबंधित हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन नंबर टू है बिहार, ऑप्शन नंबर थ्री है गुजरात और ऑप्शन नंबर फोर है मध्य प्रदेश। चलिए क्वेश्चन नंबर 104 का आंसर दीजिए।
तो क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर एक सौ चार का ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही हो जाएगा, गुजरात में ऐसा देखने को मिला था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ पाँच, बच्चू खान प्लेग्राउंड निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? क्वेश्चन नंबर एक सौ पाँच को पढ़िए और उसका आंसर दीजिए। बच्चू खान प्लेग्राउंड निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन नंबर एक है मुंबई, ऑप्शन नंबर टू है दिल्ली, ऑप्शन नंबर थ्री है कोलकाता और ऑप्शन नंबर फोर है लखनऊ। क्वेश्चन नंबर एक सौ पाँच का आंसर दीजिए। तो सभी को बताना चाहिए बच्चू खान जो प्लेग्राउंड है यह मुंबई में स्थित है। नेक्स्ट है, पुराने समय में ज्वार बाजरे की फसल प्रमुखता से उगाई जाती थी, आजकल इसकी जगह किस फसल ने ले ली है? ऑप्शन नंबर एक है धान और गेहूं, है गेहूं और कपास, ऑप्शन नंबर थ्री है गन्ना और गेहूं और ऑप्शन नंबर फोर है चना और सरसों। चलिए बताइए, पुराने समय में बाजरे, ज्वार और बाजरे की फसल प्रमुखता से उगाई जाती थी, आजकल इसकी जगह किस फसल ने ले ली है? तो क्वेश्चन नंबर 106 का ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही हो जाएगा, गेहूं और कपास ने इसकी जगह ले ली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 107, नीचे दिया गया पैराग्राफ पढ़िए। लिखा हुआ है, यह कानून आदिवासियों को जंगल पर उनका हक दिलाता है। जो लोग कम से कम 25 साल से जंगल में रह रहे हैं उनका वहाँ के जंगल और वहाँ पैदा होने वाली चीज़ों पर हक है। उन्हें जंगल से हटाया न जाए। जंगल बचाने का काम भी उनकी ग्राम सभा करेगी। यह कानून होना चाहिए। चलिए इस क्वेश्चन को सही से पढ़िए, फिर बताइए यह कानून किससे संबंधित होना चाहिए। ऑप्शन नंबर एक है राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ अट्ठासी, ऑप्शन नंबर टू है जल अधिकार अधिनियम 2007, ऑप्शन नंबर थ्री है वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर और ऑप्शन नंबर फोर है इनमें से कोई नहीं। चलिए क्वेश्चन नंबर 107 का आंसर दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर 107 का ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही हो जाएगा, जंगल अधिकार अधिनियम 2007। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 108, कोई किसान उर्वरकों और कीटनाशकों का अधिक उपयोग करके अपने खेतों में बार-बार धान की फसल उगा रहा है। ऐसा करने से उसके खेतों की मृदा, आगे लिखा हुआ है, जुताई के लिए उपयुक्त बन जाएगी। ऑप्शन टू है बंजर हो जाएगी। ऑप्शन थ्री है अन्य फसलों के लिए उपजाऊ बन जाएगी। ऑप्शन नंबर फोर है केवल धान की फसल के लिए ही उपयोगी रहेगी। तो क्वेश्चन नंबर 108 का आंसर दीजिए। ऐसा करने से क्या हो जाएगा, उसकी खेत की जो मृदा होगी वह बंजर हो जाएगी। तो क्वेश्चन नंबर 108 का आंसर नंबर टू बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 109, किसके नेतृत्व में जंगल बचाओ आंदोलन को बल मिला था? ऑप्शन नंबर एक है Amrita Devi Bishnoi, option number two है सूर्यमणि, ऑप्शन नंबर थ्री है A K Banerjee, option number four है सुंदरलाल बहुगुणा। चलिए क्वेश्चन नंबर 109 का आंसर दीजिए। किसके नेतृत्व में जंगल बचाओ आंदोलन को बल मिला था?
तो क्वेश्चन नंबर 109 का ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही हो जाएगा, सूर्यमणि के नेतृत्व में जंगल बचाओ आंदोलन को बल मिला था। तो सभी लोग बताइए ये जो सूर्यमणि जी हैं यह कहाँ की रहने वाली थी? आप लोगों को कमेंट करके बताना है सूर्यमणि कहाँ की रहने वाली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 110, मिजोरम में की जाने वाली झूम खेती के विषय में निम्नलिखित कथनों का अध्ययन कीजिए। ऑप्शन नंबर एक लिखा हुआ है, फसल को कटने के पश्चात भूमि को कुछ वर्षों तक खुला छोड़ देते हैं। ऑप्शन नंबर टू में लिखा हुआ है, इस भूमि पर उगने वाले बांस और खरपतवार को काट कर जला दिया जाता है। ऑप्शन नंबर सी लिखा हुआ है, बीज बोने से पहले गहरी जुताई की जाती है। ऑप्शन नंबर डी में लिखा हुआ है, एक ही खेत में तीन चार भिन्न प्रकार की फसलें उगाई जाती हैं। और ऑप्शन नंबर ई में लिखा हुआ है, आवश्यकता अनुसार रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों का उपयोग भी किया जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 110 को पढ़िए और इसका सही से आंसर दीजिए। क्या हो जाएगा इसका आंसर बताइए। तो क्वेश्चन नंबर 110 का आंसर नंबर वन बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी ए, बी और डी इसका ऑप्शन सही है, ए, बी और डी। बाकी जो सी और ई है यह इसका गलत ऑप्शन हो जाएगा। बीज को बोने से पहले इसकी गहरी जुताई नहीं की जाती है और इसमें रासायनिक उर्वरकों का उपयोग कभी भी नहीं किया जाता है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुड़ुक कहाँ के लोगों की भाषा है? चलिए बताइए कुड़ुक कहाँ के लोगों की भाषा है? ऑप्शन नंबर एक है मणिपुर, ऑप्शन नंबर टू है अरुणाचल प्रदेश, ऑप्शन नंबर थ्री है झारखंड और ऑप्शन नंबर फोर है मिजोरम। कुड़ुक कहाँ के लोगों की भाषा है? तो क्वेश्चन नंबर 111 का ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही हो जाएगा, झारखंड के लोगों की भाषा है। जो है कुड़ुक भाषा में जंगल को क्या बोला जाता है? चलिए बताइए, झारखंड के लोग जंगल को कुड़ुक भाषा में क्या बोलते हैं? इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 112, भारत के किस क्षेत्र में स्थानांतरित खेती करने का रिवाज है? ऑप्शन नंबर एक है उत्तर पूर्वी क्षेत्र, ऑप्शन नंबर टू है दक्षिणी क्षेत्र, ऑप्शन नंबर थ्री है उत्तर पश्चिमी क्षेत्र और ऑप्शन नंबर फोर है दक्षिणी पूर्वी क्षेत्र। चलिए क्वेश्चन नंबर 112 का आंसर दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर 112 का ऑप्शन नंबर वन जिसने भी लगाया रहेगा बिल्कुल सही, उत्तर पूर्वी क्षेत्र। ये जो बात कही जा रही है स्थानांतरित खेती या झूम खेती के बारे में बात कही जा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 113, हमारे देश के मानचित्र में झारखंड कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन नंबर एक है उत्तर प्रदेश के पश्चिम में, गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर टू है पश्चिम बंगाल के पूर्व में, यह भी गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर थ्री है उड़ीसा के उत्तर में और ऑप्शन नंबर फोर है छत्तीसगढ़ के दक्षिण पूर्व में। चलिए बताइए इसका आंसर कौन सा सही हो जाएगा। आपके दो ऑप्शंस मैंने कट कर दिए हैं, अब आपके सामने दो ऑप्शंस हैं। चलिए बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। हमारे देश के मानचित्र में झारखंड कहाँ पर स्थित है?
क्वेश्चन नंबर 113 को पढ़िए और इसका आंसर दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर 113 का ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही हो जाएगा, उड़ीसा के उत्तर में झारखंड स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 114, हमारे देश के एक जंगल में उस जंगल के लोगों को खेती के लिए जमीन ग्राम सभा द्वारा एक विशेष मात्रक में, जिसे टिन कहते हैं, आवंटित या दी जाती है। टिन क्या होता है? चलिए बताइए, जो टिन होता है या क्या होता है। क्वेश्चन नंबर 114 को सही से पढ़िए और इसका आंसर दीजिए। जो टिन होता है या क्या होता है। तो क्वेश्चन नंबर 114 का ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही हो जाएगा, वह भूमि जिससे कोई किसान एक टिन बीज उत्पन्न करता है। तो क्वेश्चन नंबर 114 का ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 115, चराव नाच कहाँ के लोग करते हैं? ऑप्शन नंबर एक है झारखंड, ऑप्शन नंबर टू है मिजोरम, ऑप्शन नंबर थ्री है मणिपुर और ऑप्शन नंबर फोर है मेघालय। चलिए क्वेश्चन नंबर 115 का आंसर दीजिए। चराव नाच कहाँ के लोग करते हैं बताइए। तो क्वेश्चन नंबर 115 का ऑप्शन नंबर टू जिसने भी लगाया जाएगा बिल्कुल सही, मिजोरम में झारखंड मिजोरम में चराव नाच किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सोलह, केचुओं को किसान का मित्र माना जाता है, इसके लिए निम्नलिखित में से सही कारणों को चुनिए। पहला ऑप्शन लिखा हुआ है केचुए मृत पत्तियों और पौधों को खाते हैं तथा इनके मल से जमीन उपजाऊ बनती है। दूसरा ऑप्शन लिखा हुआ है केचुए खरपतवार खाते हैं जिससे मुख्य फसल भी जिससे मुख्य फसल की रक्षा होती है। तीसरा ऑप्शन लिखा हुआ है केचुए ज़मीन में छेद बनाते हैं जिससे ज़मीन पोली हो जाती है। और चौथा ऑप्शन लिखा हुआ है केचुए द्वारा बनाए गए छेदों से ज़मीन को ऑक्सीजन और पानी मिलता है। तो क्वेश्चन नंबर 116 को पढ़िए और इसका आंसर दीजिए। क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो क्वेश्चन नंबर 116 का ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही हो जाएगा, ए, सी और डी। लिखा हुआ है बी ऑप्शन में केचुए खरपतवार खाते हैं जिससे मुख्य फसल की रक्षा होती है। तो जो केचुए होते हैं वह मृत खरपतवार को खाते हैं, खड़े हुए खरपतवार को नहीं खाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 117, नीचे दिए गए खेती करने के विवरण को पढ़िए और इस ढंग की पहचान कीजिए। लिखा हुआ है एक फसल को कटने के पश्चात खेत को कुछ वर्षों के लिए खाली छोड़ दिया जाता है, उसमें कुछ भी नहीं उगाया जाता है। इस भूमि में बांस या खरपतवार जो भी उग आते हैं उन्हें उखाड़ा नहीं जाता है, काट कर जला दिया जाता है। यह राख यह राख भूमि को उर्वरक बनाती है। जब यह भूमि खेती के लिए तैयार हो जाती है तब उसे हल्के से खोदा जाता है, भूमि को जोता नहीं जाता है और उस पर बीज छिड़क दिए जाते हैं। चलिए बताइए यह जो कथन कहा गया है यह किस खेती के बारे में कहा गया है? ऑप्शन नंबर एक है झूम खेती, ऑप्शन नंबर टू है सीढ़ी नुमा खेती, ऑप्शन नंबर थ्री है सिंचाई खेती और ऑप्शन नंबर फोर है सहकारी खेती।
बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था और आप लोगों को पता भी होना चाहिए, यह जो कथन कहा गया है यह झूम खेती के बारे में कहा गया है। तो क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्रह का ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ अठारह, निम्नलिखित में से कौन सा गुण बालक को उसके परिवार से मिलता है? ऑप्शन नंबर एक है जीभ का रोल बनाना, ऑप्शन नंबर टू है पैरों की उंगलियों को खोलना, ऑप्शन नंबर थ्री है हाथ को, हाथ के अंगूठे को कलाई से लगाना और ऑप्शन नंबर फोर है उपर्युक्त सभी। तो मैंने आपको जो थ्योरी वाली क्लासेस हुई थी उसमें बताया था सारे के सारे गुण बच्चे को उसके परिवार से मिलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 118 का ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 118, निम्नलिखित में पोलियो रोग का कारण होता है। ऑप्शन नंबर एक है वायरस, ऑप्शन नंबर टू है बैक्टीरिया और ऑप्शन नंबर थ्री है प्रोटोजोआ और ऑप्शन नंबर फोर है फफूंद। चलिए बताइए पोलियो रोग का कारण क्या होता है? तो क्वेश्चन नंबर 118 का ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल सही हो जाएगा, पोलियो रोग का कारण वायरस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 119, निम्नलिखित वैज्ञानिक प्रयोगों में से किसने साबित किया कि मटर के पौधे के कुछ गुण होते हैं जो जोड़े में आते हैं और उन गुणों को अगली पीढ़ी को देते हैं? चलिए बताइए मटर के पौधे पर किसने प्रयोग किया था? तो सभी को बताना चाहिए मटर के पौधे पर ग्रेगोर जॉन मेंडल ने प्रयोग किया था, यानी क्वेश्चन नंबर 119 का ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 120, कर्ज वसूल करने वाले को पुराने ज़माने में किस नाम से पुकारा जाता था? तो ये क्वेश्चन जो है, ये क्वेश्चन आप लोगों का होमवर्क है। इस क्वेश्चन का आपको आंसर नीचे टाइप करके कमेंट बॉक्स में बताना है कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा। तो ये थी आज की हमारी क्लास। आई होप आप लोगों को आज की क्लास अच्छी लगी होगी। अगर आप लोगों को आज की क्लास अच्छी लगी है तो क्लास को लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि हम ऐसे वीडियो चलाते रहते हैं। और अगर आप लोगों को इस क्लास की पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप आसानी से इस क्लास की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।